Hello friends, in the video series of computer network, in this particular video we will be discussing about the disadvantages of subnetting. So guys, पिछले कुछ वीडियो से हम subnetting का कॉन्सेप्ट डिटेल में समझ रहे हैं और हमने देखा था कि subnetting के क्या क्या एडवांटेजेस हैं। Subnetting सिक्योरिटी इंश्योर करता है, मेरे बड़े network को छोटे छोटे network में डिवाइड कर देता है एंड इसके बहुत सारे एडवांटेजेस थे। सो, अब हम क्या करेंगे, इसके डिसएडवांटेजेस के बारे में बात करेंगे। सो गाइस, जैसे कि आपको पता है कि हमने जो Computer Network के बारे में बात करी थी और जैसे अगर मुझे कम्युनिकेशन करना था कि हमें क्या करना था, एक प्रोसेस से दूसरे प्रोसेस में कम्युनिकेट करना था। सो, सबसे पहले क्या करना पड़ता था, हमें सबसे पहले network को आइडेंटिफाई करना पड़ता था कि सपोज करो ये मेरा network है, ठीक है। मुझे सबसे पहले अगर मेरा network मिल गया, मुझे क्या ढूंढना था, सबसे पहले network ढूंढना था। सो अगर मुझे network मिल गया, उसके बाद मैं क्या ढूंढता था, उसके बाद मैं होस्ट ढूंढता था। होस्ट मतलब क्या हो गया, होस्ट मतलब हो गया कंप्यूटर। मैं उसके बाद क्या फाइंड आउट करता था, अपना होस्ट फाइंड आउट करता था। होस्ट फाइंड आउट करने के बाद मैं क्या आइडेंटिफाई करता था, मैं अपना प्रोसेस आइडेंटिफाई करता था। This is my process. So network हम कैसे फाइंड करते थे, with the help of network ID. उसके बाद हम क्या फाइंड करते थे, होस्ट होस्ट फाइंड करते थे हम। उसके बाद हम क्या फाइंड आउट करते थे, उसके बाद हम प्रोसेस फाइंड आउट करते थे। प्रोसेस कैसे फाइंड करेंगे हम, with the help of port number. So guys, जब हमने subnetting करी, सो हमने क्या किया, अपने network को डिवाइड कर दिया छोटे छोटे subnet में। सो गाइस, अब प्रॉब्लम क्या हुई, अब जो हमारा प्रोसेस है वो और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो गया। कॉम्प्लिकेटेड इन द सेंस, मैंने क्या करना है, सबसे पहले मुझे सबसे पहले अपना network फाइंड आउट करना है। सबसे पहले मैंने क्या किया, network फाइंड आउट किया। अब लेकिन मैंने क्या किया, subnetting करी हुई थी। सो मान लेते हैं मेरे पास फोर subnet है, एक subnet ये हो गया, दूसरा subnet ये हो गया, तीसरा subnet ये हो गया एंड चौथा subnet यहाँ पे बना देता हूँ मैं। ये चार subnet प्रेजेंट है। सो सबसे पहले हमने network फाइंड आउट किया, फिर उसके बाद क्या फाइंड आउट करना है, हमें subnet फाइंड आउट करना पड़ेगा कि कौन से subnet में प्रेजेंट है। We have to find out the subnet. Subnet find out करने के बाद क्या करना पड़ेगा, हमें एक प्रोसेस को फाइंड आउट करना पड़ेगा। प्रोसेस फाइंड आउट करने से पहले क्या करना पड़ेगा, होस्ट फाइंड आउट करना पड़ेगा। सो ये कैसे होगा, ये चार स्टेप में होगा। Earlier there were three step. Earlier क्या कौन कौन से स्टेप थे, सबसे पहले हमें network फाइंड आउट करना पड़ता था, फिर हमें अपना होस्ट फाइंड आउट करना पड़ता था कि कौन से कंप्यूटर को मुझे भेजना है, फिर हमें क्या करना पड़ता था, अपने प्रोसेस को आइडेंटिफाई करना पड़ता था with the help of port number. लेकिन subnetting के बाद एक स्टेप और बढ़ गया। क्या हुआ, subnetting के बाद मुझे सबसे पहले network को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, फिर network में कौन से पार्ट में है, कौन से subnet में है, ये भी मुझे आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। सो, मुझे subnet आईडी की मदद से मैं इसे आइडेंटिफाई करूंगा कि कौन से subnet में है। उसके बाद क्या चीज़ होगी, subnet पे पहुंच गया मैं, पार्ट में पहुंच गया। उसके बाद I will be identifying my host कि कौन से कंप्यूटर को भेजना है मुझे subnet में। And after that what will happen, I will be identifying my process कि कौन से प्रोसेस को ये पर्टिकुलर डेटा, ये पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन चाहिए। That will be done with the help of port number. ये सारी चीज़ें हमने पहले भी देखी है और आने वाली कुछ वीडियो में भी देखेंगे। हम विस्तार से Computer Network की वीडियो सीरीज़ में ये सारी कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे।
सो पहला पॉइंट क्या है मेरा, subnetting complicates the communication process. So कैसे कॉम्प्लिकेट करेगा? Earlier that communication use to happen in three step, तीन स्टेप में कम्युनिकेशन होती थी, लेकिन subnetting के बाद मेरा एक स्टेप और बढ़ गया। अगला पॉइंट पढ़ते हैं, in case of single network only two IP addresses are wasted to represent network ID and broadcast ID, but in case of subnetting two IP addresses are waste for each subnet. अब गाइस ये पॉइंट हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ और अब भी डिस्कस करेंगे। हमारा पॉइंट क्या है कि जब भी हम network के बारे में बात करते थे, सो फर्स्ट IP address जो network का होता था that was use to represent network ID, वो किस चीज़ के लिए रिप्रेजेंट करने के लिए मदद करता था, network ID के लिए। और जो लास्ट IP address होता था उस पर्टिकुलर network का, that was its DBA, directed broadcast address. यह हमने कम्युनिकेशन की वीडियो में पढ़ा हुआ। लेकिन गाइस जब मैं subnet में डिवाइड कर दूंगा तो हर subnet में दो IP address वेस्ट होंगे। Is it clear guys? So अगला पॉइंट पढ़ते हैं, cost of overall network also increases as subnetting requires internal router, switches, hubs, bridges etcetera which are very costly. आज subnetting क्या करेगी, अगर मैं अपने network को डिफरेंट डिफरेंट सबनेट्स में डिवाइड करना चाहूँगा सो उसकी भी ओवरऑल कॉस्ट बढ़ जाएगी। ओवरऑल कॉस्ट कैसे बढ़ेगी दोस्तों, मुझे डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस की ज़रूरत होगी। जैसे कि यहाँ पे मैंने इंटरनल राउटर यूज़ किया हुआ, कभी मैं ब्रिज यूज़ करूँगा, कभी मैं Hub यूज़ करूँगा और डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस यूज़ करूँगा। So they are very expensive devices. So overall system की कॉस्ट भी इंक्रीज होगी, network की कॉस्ट भी इंक्रीज होगी। अब गाइस ये subnetting है, छोटा मोटा काम तो है नहीं कि चार subnet को मैनेज करना, अलग अलग network बना दिए मैंने, छोटे छोटे network में डिवाइड कर दिया, इसके मेंटेनेंस एंड इसकी administrator के लिए या इसकी देखभाल करने के लिए भी तो मुझे कोई चाहिए ना। सो, अगला पॉइंट है हमारा, subnetting and network management requires an experience network administrator, this adds the overall cost. मतलब मुझे एक network administrator की ज़रूरत होगी जो कि मेरा subnetting का सारा मैकेनिज्म देखेगा, सारे डिपार्टमेंट को देखेगा कि कहीं किसी में दिक्कत तो नहीं है and all those things. So मुझे एक network administrator की भी ज़रूरत होगी। अब जब network administrator मैं हायर करूँगा तो उसकी कॉस्ट भी तो देनी पड़ेगी ना, उसकी सैलरी भी तो देनी पड़ेगी ना। So it will increase up my overall cost. So guys आपको ये सारे चार पॉइंट क्लियर हैं कि subnetting के क्या क्या डिसएडवांटेज हैं। सो गाइज अगले वीडियो में हम इस कॉन्सेप्ट के और ज़्यादा न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। मैंने बेसिकली ये जो subnetting कॉन्सेप्ट है ये दस पार्ट में डिवाइड किया हुआ। I have divided this particular concept into ten category. हम अलग अलग कैटेगरी में अलग अलग टाइप के न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे और मुझे उम्मीद है अगर आप ये सारी टेन कैटेगरी अच्छे से करोगे सो आप गेट एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन जो आएगा subnetting का उसे आराम से बना लोगे। सो गाइज दीजिए मुझे थोड़ा सा समय और अगले आने वाली वीडियो में मैं आपको मिलता हूँ subnetting के और कुछ कॉन्सेप्ट के साथ। So stay tuned.